Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एमए Sociology JNU का कट ऑफ मार्क्स। तो जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने इस बार आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया था और बाई चांस अगर आपका नहीं हो पाया है तो ये ज़रूरी है कि आपका स्कोर कितना है और कितने तक जो है एडमिशन JNU के द्वारा दिया गया है। और बाकी ऐसे जितने भी कैंडिडेट हैं जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए कि कंपटीशन लेवल कितना है और आपको ऑन एवरेज कितना स्कोर करना पड़ेगा सो that कि आप JNU में अपना सीट को कंफर्म कर सकें। सो, आइए इसी के बारे में अब हम लोग डिटेल में थोड़ा बात करते हैं। तो JNU ने जो कट ऑफ निकाली है, जो JNU का जो कट ऑफ आता है, इसमें दो चीज़ें होती है जो आप लोगों को ध्यान में रखना पड़ता है। एक तो ये है कि JNU का जो कट ऑफ निकलता है इसमें आपको दो डिटेल्स दी जाती है। एक जैसे आप यहाँ पे देखिएगा तो ये आपका जो है आ, वो रैंक हो जाता है, जो लास्ट कैंडिडेट का जो एडमिशन हुआ है उसका रैंक हो जाता है। और उसके साथ ही आप यहाँ पे देखिएगा तो ये परसेंटेज मार्क्स होता है कि आउट ऑफ 300 आपने कितना स्कोर किया है। सो, जो JNU का जो एमए Sociology का जो कोड है वो है एस ओ सी एम, ठीक है। तो यहीं पे आप देख पाइएगा जो Sociology का जो इस बार का जो कट ऑफ है, ये फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट है, इसी का डिटेल्स यहाँ पे आपको सारा कुछ मिल जाएगा। So out of 300 for example अगर किसी ने 180 कम स्कोर किया है तो 180 का मतलब हो जाता है 60%। सो 60% के बेसिस पे फिर देखा जाता है कि कैंडिडेट ने जितने टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं उसमें से जो भी टॉप कैंडिडेट्स हैं उस कैटेगरी में उनका जो है सीट के अनुसार से रिजल्ट आ जाती है। बाकी सीट कितनी होती है हर एक कैटेगरी में ये हम लोग सेपरेटली एक वीडियो में बात करेंगे सो that कि आपको पता चल जाएगा कि कितनी सीट्स होती हैं और कितने तक जो है एडमिशन हुआ है। सो, सबसे पहले यहाँ पे जो है जनरल कैटेगरी का है। जो जनरल कैटेगरी का यहाँ पे आपका जो एडमिशन का जो मार्क्स है वो है 72%, यानी 72% पे एडमिशन हुआ है 72.66। तो इसको अगर आप मान लीजिए मल्टीप्लाई करते हैं 3 से तो सेवेंटी इंटू थ्री टू हंड्रेड टेन हो जाता है। तो यहाँ पे आपका जो टोटल मार्क्स आ रहा है वो है 218, यानी 218 एंड एबव जितने भी ऐसे कैंडिडेट थे जिनका स्कोर आया है तो उनका एडमिशन हो गया। जो लास्ट कैंडिडेट का जो ओवरऑल रैंक था वो था 35, यानी CUET exam में जितने बच्चों ने एग्जाम दिया था उसमें से जितने ने JNU में अप्लाई किया था, जो थर्टी फिफ्थ स्टूडेंट था वो लास्ट था जिनको जनरल कैटेगरी में एडमिशन दिया गया है। जो सेकंड यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है आपका शेड्यूल कास्ट का। तो शेड्यूल कास्ट का जो कट ऑफ गया है वो है 54.66। अगेन आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं 3 से तो ये आपका रफली जो मार्क्स निकल कर आता है वो है 164।
जो नेक्स्ट है ये है आपका शेड्यूल ट्राइब का। शेड्यूल ट्राइब का 56.33 यानी 2 पॉइंट, यानी आप जो है इसमें सात नंबर और इंक्रीज कर दीजिए तो हो जाता है आपका टू सेवन वन सेवेंटी वन के रफली आपका शेड्यूल ट्राइब का कट ऑफ चला गया। जो नेक्स्ट है ये है PWD candidate. PWD candidate 37.33 अगर मल्टीप्लाई कर लेते हैं आपको थ्री से। नेक्स्ट कैंडिडेट यहाँ पे आप जो देख पाएंगे ये है आपका ओबीसी। तो ओबीसी का जो कट ऑफ मार्क्स किया है 60.66, तो 60.66 इंटू अगर आप थ्री करते हैं तो 182 आपका मार्क्स चला गया। तो जितने भी ऐसे कैंडिडेट थे ओबीसी कैटेगरी में जिनका 182 एंड एबव आया है तो उनको एडमिशन मिल गया है। लास्ट कैंडिडेट का जो मार्क्स का जो रैंक था वो था 36 और ईडब्ल्यूएस की अगर हम लोग बात करते हैं तो 63.33, 63.33 मतलब 190 मार्क्स, 190 आउट ऑफ 300 जितने भी कैंडिडेट थे जिन्होंने स्कोर किया है उनको jnu की तरफ से एमए Sociology में एडमिशन दिया गया। तो ये जो है आपका है एमए Sociology का कंप्लीट जो फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट आई है। अब ये देखने वाली बात है कि कितने कैंडिडेट ऐसे हैं जो एडमिशन नहीं लेते हैं, फिर ही चांस बनता है कि सेकंड कट ऑफ लिस्ट आएगी। और इसमें एक चीज़ ये भी है कि डीयू का भी जो एडमिशन हुआ है वो भी CUET की तरफ से हुआ है, तो CUET में डीयू JNU दोनों एक साथ आ गया तो इसका क्या इम्प्लीकेशन होगा ये हम लोग एक सेपरेट वीडियो में बताएंगे। और प्लस इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि पर सीट्स कितनी है, आप जिस भी कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो आपको कितना ज़्यादा हार्डवर्क करने की ज़रूरत है। इस बार जो है सभी कैटेगरी में अगर आप बात करें कट ऑफ का तो ये कम हो गया है। यही लास्ट ईयर की अगर हम लोग बात करें जो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ था वो 92% था। 92% मतलब कि 92 इंटू थ्री अगर करते हैं तो 276 या 278 था लास्ट ईयर का cut off out of 300। तो आप सोच सकते हैं लास्ट ईयर 300 में 276 कट ऑफ था और इस बार जो है आपका इतना कम हो गया है, यानी 218 हो गया है। तो रफली मान के चलिए 60 यानी 20% जो है इस बार कट ऑफ लो हो गया है। और बाकी बहुत सारे कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज हैं जहाँ पे इससे भी कम कट ऑफ में एडमिशन हुआ है, तो उसके बारे में भी हम लोग सेपरेटली बताएंगे। और जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन करें तो आप इस नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं 8448878849। और Exam Treasury की तरफ से जब कंप्लीट, अ, आपको सारा कुछ previous papers, question bank, ugcnet papers, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के Test Series सब कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है। ऑब्जेक्टिव टाइप एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं उतना ही आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है और उतना ही प्रोबेबिलिटी हाई हो जाता है आपके एडमिशन होने का।
तो इसीलिए Exam Treasury की तरफ से ये सारी चीज़ें दी जाती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व करें। तो उसका क्या प्रोसेस है, कितना फ़ी पे करना पड़ेगा, इस सब के बारे में आपको डिटेल्स में बताया जाएगा। आपको इसी नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करना है या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म है, आप उस गूगल फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। बाकी कोई क्वेश्चन है तो आप जो है कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, will try to answer it as soon as possible. और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें, सो दैट जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होता है, लेटेस्ट अपडेट होता है, वो सारा आपको मिलता रहे। So thank you and we wish you all the best.